जम्भू शहर करोट मिठे वा तुसी मत्वट पाया अज्रस नहीं जोड़ दिते एक खुब्सुरा सफर सुरू हो चुका है जो की रहने वाला है चटिनेगट से कश्मी टक का जिसको पूरा करने के लिए हमें लगभग 12-15 घंटे लगने वाले हैं लगभग 7-8 घंटे का सफर तै करने के बाद मैं पहुचा हूँ अटल टनल के सामने और ये बनी हुए जम्मू कश्मीर में ये लगभग 9 किलोमेटर की टनल है जो की अंदर से बहुत ही खूपशरत और बहुत ही फैसलेटी के साथ तयार की गई है इसके अंदर CCTV कैमराज, फॉन, लाइट्स, काफी चीज़े अवेलेबल्स हैं काम की बात आपके लिए है, अगर आप दिली से कश्मीर तक आना चाहते हैं तो आपके लगभग 2,000 पे बॉल्वावस से लगते हैं और अगर आप बाइ एर आना चाहते हैं तो लगभग आपके 4,000 पे लग सकते हैं ट्रेन की सुविदा अभी कश्मीर तक अवेलेबल नहीं है सिर्फ दिली से जम्मू तक आप ट्रेन से आ सकते हो सुभा से चलते चलते साम हो चुकी है और आज मेरी डेस्टिनिर से रहने वाली है सीरी नगर की तो वहाँ पोचने के बाद अब बात आती है इस टेकी तो मैं आपको बता देता हूँ वहाँ रूम की स्टार्टिंग हो जाती है 500 रुपे से जिसमें आपको गरम ठंडा पानी मिलता है और ने के लिए अच्छे कपड़े मिल जाते हैं सो दोस्तों मेरी पेहली प्यारी सी सुभा सिरी नगर के अंदर अभी हम जा रहे हैं ताज होटल जोकी सुरि नगर के अंदर बहुत ही खूबसूरथ जगह पर बना हुआ है वहाँ अपना थोड़ा सा काम है उसको फिनिस करते हैं Then हम return आते हैं से नगर के अंदर और explore करते हैं यहां की खुबसूरत चीजों को. हम लोगों का यह first time है कश्मीर के अंदर तो हम Google दीदी की मज़़ से अपनी destination पर पहुँच रहे हैं. अभी यह अब आज आपने उन्हीं की सुनी है. यूही नहीं कश्मीर को दुनिये की जन्नत कहा जाता है, यहां पर आकर सच में इस बात को मैंने personally experience किया है. और यहां से जो वादिया नजर आएंगी ना आपको वो बिलकुल ही आपकी सोच के पर रहे होंगी. क्या नजरे यार यहां से दिखाया देते हैं, भेले ही अभी यहां पर स्नोफॉल या इतना बर्फ नहीं जमा हुआ है, बट यहां के जो नजरे ना बहुत ही खूबसूरत मन मोहक. ताज होटल को ऐसी जगह पर बनाया जहां से डल ले का बहुत ही मस्त वियू नजर आता है, जो कि कश्मीर के अंदर बहुत ही ज़ादा फेमस है, यह देखे दोस्तों, यह है डल ले का नजरा जो कि ताज होटल से नजर आता है, और कश्मीर भी पूरा यहां से दिखाई द लेटल के अंदर अपना एक एवेंट था जो की स्टार्ट हो चुका है बहुती बढ़िया तरीके से अब वेट है इसके खतम होने का बहुत बढ़िया तरीके से और फिर चलते हैं हम बोटिंग करने के लिए डल लेक के अंदर जो कि कश्मीर में बहुत ही ज्यादा फेमस है और बहुत ही खुबसूरत भी है वहां मैं आपको दिखाता हूं फ्लोटिंग मार्केट फ्लोटिंग डाग घर बहुत ही बैस चीजे मैं आप पता करते हैं बोट राइड का क्या चार्जेज है क्या क्या चीज उसमें इंक्लोडिंग है खुल इंफोर्मेशन आपको दूँगा अगर आप यहां पर आते हैं तो आपको उस चीज से काफी फायदा होने वाला लेक के अंदर अलग-अलग पॉइंट्स बने हुए पॉइ ऐधे फुल आयाशी में हमारे अचया है नाब भुजेर में तुम्हारा एलम भाई हमारे फुल फुल मौज में आपके हिल susan कश्मीर शराश्य के अंदर आपको फोटोग्राफर मीमलेंगे यही सामने जो बोट में फोटोग्राफर हैं अब यह हमारे पास आ हारे है क्या चार्जिस होते है सर नहीं चार्ज अच्छा इसका उन्ट ट्रेस लगा के बॉर्ट वालेका अच्छा बंट ट्रेस पर बनाना है ना इस थेटी दूपीज अब क्या होंगे फोटो रिडी होगा पैसा मैसा मैं अभी जैने में अभी तेने में पूश को दो आख यहां पैनी गई ड्रेस अपड़ा यतने बहुत पैननक है अरे सर आइस तो दोस्तों लेक के अंदर आपको अगर रुकना चाहते हो नाइट इस्टे करना चाहते हो तो आपको फ्लोटिंग होटल में मिल जाएंगे पास में आप यह जो देख रहे हो बड़े-बड़े फ्लोटिं होटल हैं और इन्हें की साइट में आपको फ्लोटिंग मार्केट मिलेगी जो की बहुत ही खुबशूरत है कस्मीर के अंदर दूसरी सबसे बड़ी डल जील है और इसकी जो दूरी है वो लगबग 18 किलो मिटर की है 18 किलो मिटर में इसमें बहुत ही सुन्दा सुन्दा के बारे में तो सच में बहुत ही ज्यादा डिफरेंट लगी मुझे और अभी जो आप यह अबार सुन रहे हैं एक नाव को ठीक किया जा रहा है पिल्कुल हमारे पास में जो की जील के अंदर ही ठीक करी जा रही है क्या बात है प्लैन तो हमारा लाल चोक पर जाने का था ज अगर आप यहां से परशनल अपनी गाड़ी बुक करके जाते हो तो आपके 4000 रुपे लगेंगे आने जाने में अगर आप लोकल ट्रांसपोर्ट लेके जाना चाते हो तो आप 1000 रुपे में आना जाना दोनों कर सकते हो और साथ में कुछ खापी भी सकते हो मैं कश्मीर के अ जाना नहीं हो रहा है अधरवाइस मैं आपको हर चीज दिखाता वहाँ पर कैसे क्या होता है थोड़ा सा टाइम नहीं है काम जाद है इस बज़े से नहीं जा पार हो नेक्स्ट टाइम पूरी कोशिस करेंगे टेक केर बाइबाइबाइफ फिर मिलते हैं नमस्ते